हर हर महादेव। आप मुझे श्री सुमिताचार्य जी महाराज के नाम से जानते हैं। आज कार्तिक मास में दीपदान के महात्म्य पर यह विशेष प्रस्तुति लेकर के आया हूं। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, कृपया सब्सक्राइब करके बेल आइकन होगा उसे दबा दीजिए ताकि मुझसे आप निरंतर जुड़े रह सकें। कार्तिक में दीपदान 29 अक्टूबर रविवार से कार्तिक मास प्रारंभ हो चुका है। महापुण्यदायक तथा मोक्षदायक कार्तिक के मुख्य नियमों में सबसे प्रमुख नियम है दीपदान। दीपदान का अर्थ होता है आस्था के साथ दीपक प्रज्वलित करना। कार्तिक में प्रत्येक दिन दीपदान अवश्य करना चाहिए। पुराणों में भी वर्णन मिलता है, हरिजागरणं प्रातःस्नानं तुलसी सेवनम उद्यापनम दीपदानं व्रतान्येतानि कार्तिके। पद्मपुराण के उत्तरखंड अध्याय 115 में स्नानं च दीपदानं च तुलसीवनपालनम भूमिशय्या ब्रह्मचर्यं तथा द्विदलवर्जनम् विष्णुसंकीर्तनं सत्यं पुराण श्रवणं तथा कार्तिके मासि कुर्वन्ति जीवन मुक्तस्तात एव ही। स्कंद पुराण में मिलता है। पद्मपुराण के उत्तरखंड अध्याय 121 में तो कार्तिक में दीपदान की तुलना अश्वमेघ यज्ञ से भी कर दी गई है। घृतेन दीपको यस्य तिल तैलेन वा पुनः ज्वलते यस्य सेनार्नि अश्वमेधन तस्य किम। कार्तिक में घी अथवा तिल के तेल से जिसका दीपक जलता रहता है उसे अश्वमेघ यज्ञ से क्या लेना है। अग्नि पुराण के 200वें अध्याय के अनुसार दीपदान तत्परनम नस्ति न भूतम न भविष्यति। दीपदान से बढ़कर ना कोई व्रत है, ना था और ना रहेगा। स्कंद पुराण वैष्णव खंड के अनुसार तो कुरुक्षेत्र में सूर्य ग्रहण के समय और नर्मदा में चंद्र ग्रहण के समय अपने वजन के बराबर स्वर्ण के दूल तूल दान करने के बराबर पुण्य दीपदान करने से कार्तिक मास में मिल जाता है। कार्तिक में दीपदान का उद्देश्य पितरों का मार्ग प्रशस्त करना भी है। तुला संस्थे सहस्त्राशो प्रदोषे भूतर्षयो उल्का हस्ता नरा कुर्युः पितृनाम मार्गदर्शनम। ये पितरों का मार्गदर्शन भी करता है, इसलिए बहुत आवश्यक है कि आप कार्तिक मास में दीपदान अवश्य करें। तो ये इस जो उपाय होता है इसे आप तुलसी मैया के निकट भी कर सकते हैं। मनुष्य में पितर अन्य पितृगणों के साथ सदा इस बात की अभिलाषा करते हैं कि क्या हमारे कुल में कोई ऐसा उत्तम पितृभक्त उत्पन्न होगा जो कार्तिक में दीपदान करके श्री केशव को संतुष्ट कर सके। दीपदान कहाँ करना चाहिए? तो देवालय में करना चाहिए, गौशाला में, वृक्ष के नीचे, तुलसी समक्ष, नदी के तट पर, सड़क पर, चौराहे चौराहे पर, ब्राह्मण के घर में भी आप दीपदान कर सकते हैं। जो मनुष्य देव मंदिर अथवा ब्राह्मण के घर में दीपदान करता है वो सब कुछ प्राप्त कर लेता है। पद्मपुराण के अनुसार मंदिरों में और नदी के किनारे दीपदान करने से लक्ष्मी मैया भी प्रसन्न होती हैं। जो देवालय में नदी के किनारे सड़क पर दीपदान करता है उसे सर्व फल की प्राप्ति होती है और विशिष्ट फल की प्राप्ति होती है। भाव आपके मन में बहुत ही सुंदर रहना चाहिए जब आप दीपदान करें और कार्तिक मास में सुख समृद्धि के लिए घर में शांति रखनी चाहिए। लहसुन और प्याज का सेवन भी छोड़ना चाहिए। विद्यार्थी यदि किसी खेलकूद की प्रतियोगिता में भाग लेने की सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तो आप आसानी से कर सकते हैं इस कार्तिक मास में। तो इतना महात्म्य कार्तिक मास का है जो आपके अंदर स्फूर्ति भर देता है। तो अवश्य जो उपाय मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताए हैं उससे तो अवश्य करिए और सभी लोगों तक इस बात को बताइए। हो सकता है कई लोग इसके महात्म्य से वंचित हों, तो वो वंचित लोगों का ज्ञान वर्धन आप करिए। आप अगर ज्ञान वर्धन करते हैं तो उनके पुण्य का छठवां भाग भी आपको प्राप्त होता है। खूब पुण्यदायी होता है धर्म का प्रचार करना। इसलिए वीडियो को खूब शेयर करिए, कमेंट में खूब हर हर महादेव लिखिए, अपने मन से जो लिखना चाहें वो लिखिए। ऐसा करने से ये वीडियो आगे बढ़ेगा, धर्म का प्रचार होगा। आप यदि मुझसे ज्योतिष सलाह प्राप्त करना चाहते हैं तो मैंने लिंक दे रखा है नीचे, वहां फॉर्म भर करके संपर्क कर सकते हैं। जो इंस्टाग्राम पर देखते हैं वहां प्रोफाइल बायो में मेरा लिंक दिया हुआ होता है, तो वहां पर भी आप फॉर्म भर करके मुझसे संपर्क कर सकते हैं। चलिए, हर हर महादेव। बहुत अच्छा लगा कि आपने इस वीडियो को पूरा देखा। धन्यवाद।